एक दफा का जिक्र है, एक गंभीर दरिया के किनारे एक सरसब्ज जंगल में मोमो नाम का एक चालाक और शरारती बंदर रहता था। मोमो अपनी तेज अक्ल और चंचल हरकत के लिए पूरे जंगल में जाना जाता था। वो अपने दिन एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर झूलते हुए, मीठे कीले चबाते और दूसरे जानवरों को अपनी चालों और लतीफ़ों से महजूज करते हुए गुजारता था। दरिया के दूसरी तरफ एक गहरे गंदे तालाब में क्लाइड नाम का एक चालाक मगरमच्छ रहता था। क्लाइड को बहुत भूख लगती थी और वो हमेशा अपने अगले खाने की तलाश में रहता था। उसने मोमो को दूर से देखा था और एक नर्म बंदर को चखने का ख्याल काफी अरसे से उसके जहन में था। एक गर्म और तेज दिन जब मोमो दरिया के किनारे बैठा था, उसने क्लाइड को धूप में टहलते हुए देखा। मोमो ने मगरमच्छ के साथ बातचीत करने का फैसला किया। वो दरख्त से नीचे झूल गया और दोस्ताना मुस्कुराहट के साथ क्लाइड का इस्तकबाल किया। हेलो क्लाइड, आज बहुत गर्मी है, है ना? मोमो ने खुशी से कहा। क्लाइड ने दोस्ती का दावी करते हुए जवाब दिया, हाँ वाकई मोमो, बहुत गर्मी है। तुम क्यों नहीं आते और ठंडे पानी में थोड़ी देर आराम क्यों नहीं करते? मोमो हमेशा एक नई मुहिम जोई के लिए तैयार रहता, चनांचा उसने क्लाइड की बात से इत्फाक किया। वो क्लाइड की पीठ पर छलांग लगाकर बैठ गया और मगरमच्छ तैर कर दरिया के बीच में चला गया। ताहम जैसे ही वो पानी की गहराई में उतरे, मोमो को ये महसूस होने लगा कि कुछ गड़बड़ है। क्लाइड के इरादे इतने दोस्ताने नहीं थे जितने वो लग रहे थे। मोमो ने जल्दी से अपने आप को बचाने का मंसूबा बनाया। उसने क्लाइड से कहा, तुम जानते हो क्लाइड, मैंने अपना दिल दरिया के दूसरी तरफ आम के सबसे ऊंचे दरख्त में छोड़ दिया है। मैं उसके बगैर तैरने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। क्या तुम मुझे वापस साहिल पर ले जा सकते हो ताकि मैं उसे वापस ले आयूं? क्लाइड दिल ही दिल में मोमो को नाश्ता बनाने का सोचकर बहुत खुश हुआ। मोमो की दरख्वास्त पर राजी हो गया। वो तैर कर वापस दरिया के किनारे पहुंचा और जैसे ही मोमो के पांव जमीन को छुए, वो दरख्तों की तरफ छलांग लगाकर लपका और दरख्त के ऊपर चढ़ गया, जबकि क्लाइड मोमो बंदर की अक्ल पर हैरान रह गया। मोमो ने आम के सबसे ऊंचे दरख्त पर दौड़ लगाई, एक रसदार आम उठाया और उसे नीचे क्लाइड की तरफ फेंकते हुए कहा, हेलो क्लाइड, हमारी दोस्ती की अलामत के तौर पर इस आम से लुत्फ अंदोज हूं। मैं जल्द ही वापस आऊंगा। मोमो मगरमच्छ के पास कभी वापस नहीं आया। उसने क्लाइड को पीछे छोड़ दिया था और दूसरों पर भरोसा करने के बारे में एक कीमती सबक सीखा था। इस दिन के बाद से वो अपनी चालाक चालों से जंगल का दिल बहलाता रहा, लेकिन वो नए दोस्त बनाने में हमेशा मोहतात रहता था।
जहां तक कलाइड का ताल्लुक है, वो मोमो को दौर से देखता। कभी कभार मीठे आमों से लुत्फ इंदोज होते हुए बंदर कोई आम कलाइड की तरफ भी उछाल देता।
लेकिन वो इस सबक को कभी नहीं भूला जो उसने जंगल के बाशिंदों की होशियारी के बारे में सीखा था। और इस तरह बंदर और मगरमच्छ अगरचा कभी सच्चे दोस्त नहीं थे, जंगली में एक साथ रहते रहे, हर एक अपने अपने तरीके। लेकिन वो इस सबक को कभी नहीं भूला जो उसने जंगल के बाशिंदों की होशियारी के बारे में सीखा था। और इस तरह बंदर और मगरमच्छ अगरचा कभी।